अनि एमना रदेमा लागणी छेवा रावुल जी बे मिनिट मा अपनी वच्चे आवी राया छे ओं कावू कॉंग्रेस आवे छे तमे क्या जो नव सर्जन लावे छे कॉंग्रेस आवे छे रावुल गांधी रावुल जी मरिष्ट नेता राजस्तान ना पूर्व मुख्यमंत्री परमादर्णी अशोग गेलोज जी डॉक्टर करसंदा सोनेरी जी जिल्ला कॉंग्रेस समिचिना प्रमों कमलेंदर सी जी और राजेंदर बजी मॉणाष्पर भाई लसेता है ओज यहसर्वमंत्री जी जी type आपना वरिष्ट नेता जैमने चूटनी धंडे लो एवो सरस्मजानों बनावे उचे के जैना काणे भाजतना हांजा गगड़ी गया चे येवा वरमादर्णी अमधू सुदनबाई मिस्त्री वर्षा बेन गयाकवाण और आप सवुद मारा वड़ीलो माताओ बैनों यूँआँ दोस्तों बारती जंता पार्टी चार महिना पहला एवो मानी ने चालती है ती जाहे बुजरातनी प्रजा चाहे पाटिदारों होई चाहे बक्षी पंचन भाईयों होई चाहे आदिवासी भाईयों होई चाहे दलित भाईयों होई ये यमना खिस्ता माचे येम गड़ीने चालती है ती अट जे प्रकारे दाहुल जी ए गवारकाती प्रवाद स्वरू करो साउरास्त, डक्षिल गुजरात, मद्य गुजरात अन्य उस्तर गुजरात अन्य आजे हर्वली मा तमारी वच्चे आगया चे त्यारे ये जबर जस्त लागनी प्रेम टेको अन्य साकार एंने मोडी रहो चे मने लागे चे के भारती जन्ता पार्टी ना पेट मा तेल रेडारू चे आरवली मिस्तर छेला बावीस बावीस वरस्ती बारती जन्ता पार्टी वच्चनों आपी ने जाय आदिवासी भाईयों ने माटे वच्चनों आपे कॉंग्रेस नी पंजानी यूपिये सरकार सोन्या जी नी सरकार है आदिवासी भाईयों माटे जंगल नी जमीन नो जे काईदो पार्लामेंट मा पसार करायो और जंगल नी जमीन जंगल नो पाणी और जंगल नी उपज आदिवासी भाईयों ने माटे ये निर्दार व्यक्त करेंगों पड़ा गुजरातनी सरकार आदिवासी भाईयों ने आपती नती वातो करे जाए वचनो करे जाए कोड़ों ना जंगल मा ओरे सदिकारियों आप रकारे आदिवासी भाईयों पर हुमलो करे फारिंग करे आदिवासी भाई होए आग गुजरात मों विकास करें चे आग गुजरात ना रस्ताओं बनावया चे वकानों बनावया चे फूल बनावया चे डेम बनावया चे दन्य चे आदिवासी जनताने के जहने गुजरात ने देशनों विकास करें चे जारे आपनी वच्चे को लांबी वात नहीं करता है इटलीज वात करूं कि भारती जंता पार्टी पासे कोई नित्रूत वर थी जारे नरेंग्र भाई गया ने आनंदी बेंड न मुटी न गया एमना खास टेकेदार ने आनंदी बेंड संबाड़ी शक्या नहीं वहीवट पर कंट्रोल राखी शक्या नहीं युवानमा अंदोलनों शरूत है रोजगारी माटेना शिच्छन माटेना पाटिदार समाजनों अंदोलन शरूत है दलीतों पर अत्याचार थै बक्षी पंच आदिवासियों ने हैरान कि कंट्रों माँए आना परिणा प्रिणा में घवनाज पारटी मा राज स्थीृत्त यचीज़ आननदी बेन गया पचीजा वीज़ियोफ रूपाणी अमिध्वाइशा ना रबर इतम्प निया रबर अध्याभ... बातो रबर्स्टेम तरीके काम मा आवे होआ न थी गुजरात नू बलू करवाने बदले पतानू राजकोच नू शेहर संबाड़ी शके एवी पड़े अमनी स्थिती न थी जाने गुजरात मा जे चूटनी थई जवा रज़ाई रही छे ये चूटनी भारती जनता पार्टी याने गुजरात मी जनता वच्चे नीचे अन्या वक्ते गुजरात ना समग्रव प्रजाजनों ये गुजरात मी जनता है सवल्क नाती दर्म बाशा आदिवासी होई पक्षी पंच होई दलिक होई पाटिदार होई वनिक होई ते बताए नकी करी ना क्यों छे क्या वक्ते बाज़ अपना सुपडा साफ करी ने गैर मकम वीचे यहने गांधी नगर मां कॉंग्रेस को तीरंगो लेरा हो छे आपने एवी सरकार जो ही अच्छे के जैने जैन व्यूटी ए सरकार मां पंजारी सरकार आदिवासी भाईयों माठे काम करे हो तली भाईयों माठे काम करे बक्षी पंच माठे काम करे गई बने मत्यम वर्गना सवर्ण वर्गना लोपोर नों काम करे सव वर्गनों काम करे अन्ने साउने समान तक मले ए विचारदारा वारी आपडी पार्टी जे रिते कॉंग्रेसे मधु सुदन भाई अन्ने टी में साम पित्रोडा लीपत भाबर या अन्ने बजाए बेगा मले ने जे चूटी जंगे वो बना वर एमा खास क्वेगवाई करवा मावी चे आधिवा भाईयों माटे अविच्दी भाईयों माटे अन्ने शिक्षान अन्ने आरोग्याने महत्वा आपमा मायुष। सौटी वदारे महत्वा खेडू तोने माटे मीती नती गरी से अब भारती जंता पाटी वारा तो चाउत कल्लाक विजडियों वचनापी अन्ने ते खास करी न ये पड़ रात्रे आपे चे तोंग्रे से नक्की करिऊ चे के सोड कल्लाक विजडियों याने दिव से खेडू तोने आपमा मायुषे खेडू तोना देवा नाबूत करवा मायुषे खेडू तोने माटे हल्गा व्यादनी लोनों द्वारा खेती नों विकास था ये विव सब्सक्राइब करता है नौकरी मड़े नहीं आजे 30,000,000 करता वदारे बेकारों गुजरात मा आप भार्ती जंदा पार्टी ना कारणेश कॉंग्रेसे नकी करूछे के 25,000,000 करोर रुपया ना खर्चे एक योजना करवा माँशे के जे योजना द्वारा खास करीने आप माटे आयोजन करीने रोजगारी उभी करवा माँशे अने जो योजना ने रोजगार नमोडे तो बार गोरल पास ने 3,000,000 ग्रेजुएट ने 3,000,000 अने पोस्ट ग्रेजुएट थेला योजना ने 4,000 रुपया बत्ता तरीके आप पा माँशे बीजी महत्वरिवात अईया उत्योगत छे पर बहुत थोड़ा छे GIDC नती बड़ाबर काम नती करती एटला माटे आदिवासी इकोनमित जोन नी रचना अरवल्ली जिल्लामा करवावा आउसे अने जैना द्वारा आदिवासी भाईयोंने सोफ्ट लोन उचा बावनी लोन अने एमनी जे कारी गिरी छे पुशल कारी गिरी छे एमना मा जे आवड़त छे ए आवड़त ने बाहर कारी एनों मार्केटिंग के विल्ले करा ए माटे नी व्यवस्ता पर करवा माँ आउशे अने आशिरवाद आप्पा माटे आप सोनों अपार दन्यवाद जैहीं जैज़े गर्वी गुजरात कुप खुबादार हावे अपना दरशपी जोशेरा साथ एक में में आपने समोचन करते पॉल इंडिया कॉंग्रेस कमिटे ना उपाद्यास अने आदेश्ट बविश्य जन्ताना रदयमा वसेला एवा आदनिया राहूल गादे जी आज जन्ता अमारी बिरोडा अने में गरत तालुकानी एमना वती नुआतनों रदय पुर्वक सभागत करूछू अने अपना प्रदेश प्रमुख जे नवसर गुजरापता प्रडेवता छे एवा मन्या भरतपाई सोलंकी साहिबनों अने अई करसेंदा सोनेरे अमारा अमारा परोशी राचे ना पूर्वा मुच्य मंतरी अने ओल इंडिया कोग्रेश कमिटे ना महमंतरी एवा अशो गेला साहिमनों मानने मधसुरों मिस्त्री साहिबनों अने तमाम ये मेठला तमाम मागेवनों उन रदय पुर्वक सभागत करूछू पारे जंता मती सभागत करूछू एटले जवात करी पूली कोड़ू फुद फुद अबार हावे अपना दने राहल जी नो पागडिती स्वागत कुमार इंड्रविजा सेजी पुर्वक तलुका कॉंडरिस प्रमोट डुंगर सी जगा सेजी शंजाजी ठाकूर कम्लेंद्र सी पूर साथे मरी अने पागडि पैराव से अने आ जंता रते थे त अब अब अधिन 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 आशिर्वाट से अब अधिनार्ती साजा युगा कॉंडरिस नेटेम जिटुबायदरेंडा जुनिर कंडिया जुद खराडे लिपुल खराडे सकिन पटेल जैसासारी चिमन कटवा कंदर पटेल तुबेंद्रसेशे शिषो दिया सब कंदं आपने सवताडे ना गडगवाग दिवधामी देश्टों हमें खोट्ष बाबार साइब अवे आपना राबार आपने सदाय आपने होंपापी छे एवा आपना सबरकाठना पुर्व संसाज अने राज्यसाबाना संसाज अने एक आपना एवा मतुद अवे तिरकंफो पार गें, हमें कांजी भाई खराडे। तिरकंफो रापिसाइस के लिए अवे आपनाता राज्यसाइब आपने समोजन पर अधन एक देशाएवा थाकर साइवा आपने संवोजन कंपे आदने लिकेशाइब अवे जो क्यों चियो क्यों पुर्यसाइब नंबने इश्तुर भंगश अखना को प्रमुकष्री राऑउ गंले दि, गई अबल घावथिना क्छाः जु急जय, तुगाथ आर गंव क्छाः नप्रमुकष्री ऑाउ्वा, लुगां क्छाः गट्रॉक, ह्ना जुकां क्णा मत्रमुकष्रीillas को आ जिला नप्रमुक श्री कंलेंद रसी अने आ विधान सबाना उम्मिदवार गाहिसरी जोशिया रहा अने जोडे भी विधान सबाना उम्मिदवार भाहिसरी जोशिया रहा अने जोडे विधान सबाना उम्मिदवार भाहिसरी जाजिन दर्शिया सले त्राशीत मोडा सवाली शीट पन आपने जीतिने में कल्यानी छे काड़ो आमने गुजरात माती काड़ो नौकरियो जो इती हो इतो काड़ो डेमा माती पानी जो इती हो इतो काड़ो आ अनो प्रमुक केज़गे कुकड़ा मर्गान सरकार हमें बणकर यह टो कुकड़ा मर्गा खाना या तो तमेच बदा आता ना जी खाओ जो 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 आमेच चीए आ तो अंग्रीस्ती सरकारे ना अपड़ी सरकारे हाह राज्य मा जया रेना देश माुझा जंगलों मा रहना नो कोने सामोी नोता जंगलों उटर्णमाय ये तमाम सामोी उटर्णमठीकारोн भ्याजा छोनी इंद काईदो करिणिया। कर अ मघवल लाओ तो तुमारा भास लाओ तुमारा रूती लाओ तुमारी कोई पर जंगल खाता मए माना और किसंगर के सके नहीं जंगली जह वीचुजब को खेड़ाय फोई ने मंजूरी वगर लगास आटी हटाई सका यह नहीं आप आए दो स्वानिया गांदीनी सरकारे करें। देश ने आठ टकावस्ती, गुजरात की पंदे टकावस्ती, जे जंगल नी जमीन अपर, जंगल नी अंदर जे लोको रहे छे। ये तमाम नो इमना अधिकारो पाचार क्या। आप अंद्रे सेज करी सके वीजु कोई नहीं। एक परवास ने एक पंद्लाकरी पड़या वगजर। आजे सुस्तीती से, नवकरियों लेली दी, छोकराओं ने बाहर फड़ता करी दी जा। मिलिट्री नी अंदर के ये ती जनारा मानासों में पंद्भरती ने उपड़ लाच रुस्वत ने बदी दाखर थाई। आस्तिती हो सही हचे। आस्तिती माती रस्तो कड़वरे हो। चवद मीतारी के मुरब्वी राहूल गानी नी नतागिरी मां मारे कहले ना जोई ये पण कॉंग्रिस्ती चुटिनी सम्भीती नहूं एक सब्यचू। आवती काले सवा त्रण वागे हमें एम्डे कॉंग्रेस्ती ना प्रमुख तरीके जाहर करवाना छी है आजे चंदके उचे। पटापरा फुरी ना जोणी करजो आखा बुजिराती अंदर एम्ली लेतागिरी मां चोग में तरीके। साबर काथा मां कई वक्ते तम्हे साथ मां इच्छ सीट आती थी। आओ फटे साथे साथ। अने छंपो बड़ो बोगती। अखार इस मां गुजिराती दो नाम रुशन करे। अने भाज अपना वर्ता पाने थाए। ये प्याँ भुलेगा माती बुजी तरक जाए। फुकाए। अने अने चमंतोस करे। भाईव आप खुब मुटी संख्यामा आयाचु। राहु जीने आपड़े सांबरवानाचे। खरेकर अटली मुटी संख्यामा आवीने तम्हें अमना भिवादन करुशे। वो तम्हारो खुब खुब आबार मानोचु। जाए। आवटी पंदर के स्वेवी तारिक्या जाएराक्त से वो मने कहूँ चेहा। इतले इतले सुधारो तम्हारी समाप्स मुकूचु। पार आपने फरी एक खते चोड मुटी संख्यामा मद्दान करिये। अन्हें मद्दान करिने कॉंग्रेस ने हितारिये। उमिल्यार ने हितारिये। इवी आसा साथे। आप सबने खुब कुबाबार। खुब कुबाबार। आपने अधर नेतार हैंजी आपने संबोचे आपने सवतारियों ना गरगार की वदाले लेश्टों आपने वस्टे ओल इंडिया कॉंग्रेस कमीटी ना उपाद्याग् मांडिया स्रेड आपने समोजन करिया जिताओं। कॉंग्रेस। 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 वर्षा गाइकवर जी, कमलेंदे सिंह जी, राजू भाइपदी जी, डॉक्टर अनिल जोशियारा जी, रजेंदर शिंग फाकुर जी, कुरित भाइपटेल जी, डॉक्टर सुनेरी जी, मनराज सिंह राथवर जी , कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब कार्य करता। यूथ कॉंग्रेस, NSUI, महिला कॉंग्रेस, सिवा डल के हमारे सब लोग, भाईों और बेहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, और यो बिल्कुल दिवार पे पीछे लोग बेटे हैं, आप सब का यहाँ दिल से बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. गुजरात का चुनाओ चल रहा है, बाईस साल यहाँ बीजेपी का राज रहा, चुनाओ में भमिश्य की बात होनी चाहिए, लडाई आपके भविश्य की है, तीन-चार महीने से कॉंग्रेस पार्टी आपके भविश्य के बारे में प्लैनिंग कर रही है, त्यारी कर रही है. मेरी 100-200-300 मीटिंग हुई, अलग-अलग जूर्गों से मैंने बात की, आदिवार्सी भाईयों से में मिला, आंगनवारी महिलाओं से, आशा महिलाओं से, हर समाज के लोगों से में मिला, ये लोग जी मिले, सुलांकी जी मिले, मिस्ट्री जी मिले, मिस्ट्री जी का मैं धन्यवाज करना चाहता हूँ, सैम पिट्रोडा जी ने और मिस्ट्री जी ने, जो आपने हमें बताया, आदिवार्सी भाईयों ने, किसानों ने, मजदूरों ने, छोटे दुकांदारों ने, जो आपने हमें बताया, उन्होंने उसको मैनिफेस्टो में डाला और मैनिफेस्टो को तियार किया, तीन महीने लगे, काफी काम किया, और एक मैनिफेस्टो तियार हुआ है गुजरात के वविष्चे के लिए, उसके बारे में आपको बताऊंगा, जब हम मैनिफेस्टो कियार करे थे, गुजरात के वविष्चे की बाद कर रहे थे, बीजेपी के लोग नर्मदा की बाद कर रहे, तीन महीने पहले उन्होंने कहा, कि ये चुनाओ, हम नर्मदा के पानी के बल पे लड़ेंगे, हमें चाजी ने कहा, मोधी जी ने कहा, वो पा पांच दिन बाद, कुछी समय बाद, कहते हैं नहीं वहिया, कॉंग्रेस पार्टी ने नर्मदा की बात की, पूरी गुजरात की जन्ता ने कहा कि वहिया, नर्मदा का पानी हमें नहीं मिला, पता नहीं किस पानी की बात कर रहे हो, हमारे यहां तो पानी नहीं आता है, बीजेपी मुगारी ने जटके से राइट टर्न मारा दाएं के उर्भूमी कहते है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है नमरा की बात ने इस बार चुनाओ हम OPC के मुद्देवे लड़ेंगे पांच-दस दिन बार पिछले समाज ने उनको का कि देखिये वहिया 22 साल आपने हमारा कुछ काम ने किया हमारे बन पर आप कैसे चुनाओ लड़ेंगे भीज़ेपिक लोग कहते हैं धीके थीके ठीके ठीके छोड़ो छोड़ो पिछणों पर नहीं लाएंगे अब हम विकास की आतरा निकालेंगे कोंगरेस पार्टी ने विकास के बारे में गुजरात को बताया गुजरात की जंता के जो दिल में था कि बाइस साल यहां कुछ नहीं हुआ ना पानी आया ना बिजली आयू ना रुज़गार मिला आपने खुल के बोला और कर मोदी जी ने नया भाशन किया नया भाशन किया और भाशन में शहेद पहली बार गुजुरात के चुनाओं में मोदी जी ने सिर्फ मोदी जी की बात की अपनी बात की गुजुरात के भविष्ण के बारे में नहीं पिछणों के बारे में नहीं आदिवाजियों के बारे में नहीं किसानों के बारे में नहीं मतूरों के बारे में नहीं नरेंद्र मोदी जी के बारे में बात की इसका कारण है कारण ये है कि BJP को और नरेंद्र मोदी जी को सच्चाई ने घेर लिया है सच्चाई उनके सामने आ गई और उस सच्चाई के बारे में आज आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ मोदी जी अफगानिस्तान की बात करते है पाकिस्तान की बात करते है चाइना की बात करते है अलग अलग चीजों के बारे में बोलते है मगर जो पिछले 22 सालों में उन्होंने आदिवासियों को दिया उसके बारे में एक शब नहीं बोलते है पहले रोजगार के बारे में बोलते थे अब रोजगार के बारे में नहीं बोलते हैं पहले नर्मदा के पानी के बारे में बोलते थे अब नर्मदा के पानी के बारे में नहीं बोलते हैं पहले प्रश्टचार के बारे में बोलते थे, अब प्रश्टचार के बारे में नहीं बोल रहे हैं। मोदी जी को मालूम पड़ गया है, और अगर आप उनके चेहरे को थोड़ी गहराई से देखे हैं, तो उनके चेहरे पे लिखा हुआ है। 2017 में गुजरात में कॉंग्रेज पार्टी के सरकार आने वाली है। तो मोदी जी ने, मोदी जी अपने भाशनों में अधिवासियों के बारे में क्यों नहीं बोल पा रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ। 2017 में नरेंद्र मोदी जी आपके पास आए। और उन्होंने आपसे वाइदर किया। भाईयों और बहनों 15,000 क्रोन रुपे आदिवासियों को दूबा। वो पैसा आपको नहीं मिला। पाँच साल बाद वापस आए। आपसे कहा भाईयों और बहनों 2007 में मैंने 15,000 क्रोन का वाइदा किया था उसे मैं पूरा नहीं कर पाया। 2012 में मैं आपसे नया वाइदा करता हूँ। छोड़ों 15,000 क्रोन रुपे इस बार में आपको 40,000 क्रोन रुपे दो। 2017 हो गए। 55,000 क्रोन रुपे का आपको वाइदा किया था। आपको कहा था आपको घर मिलेगा। आपको कहा था आपको हस्पताल मिलेगा। और आपको कहा था आदिवासी भाई और बेहनों को पाँच लाथ रूजगार दिलवाएंगे। आपको ये भी कहा था कि यहाँ पर फ्रैक्ट्रिया लगेंगी और आपको रूजगार मिलेगा। अब हम 2017 में हैं। दो बार आपसे नरेंद्र मोदीज ने खुल कर जुट बोला। आपको कहा कि आपके बैंक अकाउंट में पंद्रा लाग रुपे डालेंगे। पंद्रा पैसा नहीं आया आपके पास। आपको लाइन में खड़ा किया। याद है आपको याद है ना। जब आप बटन दवाओगे ना। याद करना जब पंजेब बटन दवाओगे याद रखना कि बीजेपी ने आपको लाहीं में आपको याद रखना। और जूतरे बाद याद रखना और जो यहाद व्यापारी है दुकानदार है। शोले पिक्चर प्याद करना। रात को बारा बजे गपर सिंग आता तर शोले पिक्चर ने। जोड़े पे आता था और गरीबों की आमदनी चीनता था। जब आप बटन दवाओगे याद रखना नरेंद्र मोडी जी ने आपसे पैसा चीना है। गपर सिंग टाक्स लगाकर आपके जेव में से आपका पैसा निकाला है। और गुज्राइच ये कभी भूलेगा ने चालू करिया तो है मोडी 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 जी वीजु कर बता हो सा। आज बता हो आज बता हो। आजी वाश्यकर थोड़ी बात करना चाहता हूं। देखिए जो जल है जो जंगल है और जो जमीन है वह आपकी है। ये आपकी शक्ति है और ये आपका है। पिछले 22 साल में नरेंद्र मोडी जी ने, रुपानी जी ने, अनंधी बेन जी ने, बीजेपी ने आपकी जमीन को छीना है। चोटा सा उधारन देता हूं। टाका नैनो फैक्टरिक उधारन देना चाहता हूं। जितना पैसा कॉंग्रेस पार्टी ने मन्रेगा में डालत, 35,000 करोर रुपए जिससे हमने पूरे देश में हर गरीब व्यक्ति को रोजगार दिलवाया। उतना पैसा बीजेती की सरकार ने सिरफ एक फैक्टरिक को दिया। टाटा नैनो फैक्टरिक को दिया। आपकी जमीन जीनी। आपकी बिजली दी उस फैक्टरिक को। नर्मता का पानी उस फैक्टरिक को दिया। यहाँ आपको पानी ने मिलेगा। मगर उस फैक्टरी को पानी दिया और आज मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप पुरे गुजरास में घुनते हो इस सरक पे आप घुनते हो क्या आपने अपनी आखों से 33,000 क्रे रुपे वाली नर्मदा के पानी वाली आपके बिजली वाली नैमो देखी है जादू का खेल है भाईओ और बेनो मैजिक शो आपको कहते हैं भाईओ और बेनो रुजगार देंगे बिजली देंगे पानी देंगे हस्पताल में डॉक्टर देंगे स्कूल में टीचर देंगे और सच्चा ही निकलती है 33,000 क्रोड आपके बिजली आपकी पानी आपका जल आपका जंगल आपका जब गाया और टाटा नैनो को 33,000 क्रोड रुपए आपको 55,000 क्रोड रुपए का वाइडा दिया था आपको एक रुप्या नहीं मिला एक फैक्टरी को एक कम्पनी को 33,000 क्रोर रुपे नरेंद्र मोडी जी ने स्वयर दिया मगर ये बात वो भाशन में नहीं करेंगे वो आपको ये नहीं कहेंगे कि अगर वो 33,000 क्रोर रुपे आदिवासियों को दिया होता तो जब आप अपने बच्चों को पॉलिज में बेज़ना चाथे जब आप अपने बच्चों को इंजिनियर बनाना चाथे डॉक्टर बनाना चाथे तो आपको अपने जेव में से 10-15 लाद रुपे नहीं निकालने पड़ते मोडी जी आपको ये नहीं बताते है कि अगर वो पैसा आपको दिया होता तो जब आपके घर में तरही बिमार होता है किसे को दिल का गौरा पड़ता है किसे को कैंसर होता है तो अगर ये पैसा आपको दिया जाता तो आपको एक्सरे के लिए एमराए के लिए हजारों रुपे नहीं देने होते आपो आपरेशन कराने के लिए लाख रुपए नहीं देने होते मॉदिजी अबसे बाषण में नहीं कहेंगे मॉदिजी आपसे ये भी नहीं कहेंगे कि पिछले साल उन्हों उन्हें एक लाख दीस हजार कुरे रुपए हिंदुस्तान के दस सबसे अमीर लोगों का मार किया और जब किसान उनसे कर्जा माफी मांगते है हाथ खेड़कर हिंदुस्तान का किसान जब उनसे कर्जा माफी मांगता है तो अरुन जेटलिय और नरेल मोडी जी कहते है कि किसानों का कर्जा मात करना हमारी पॉलिसी नहीं है कॉंग्रेस पार्टी में और बीजे पीए में ये फरक है और मैं आपको स्टेट से कहना चाहता हूँ मैं जूटे वाइदे नहीं करूँगा पंदालाख रुपे देने का वाइदा नहीं करूँगा मगर मैं आपको स्टेट से कह दूँगा जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आएगी आप दस दिन गिनना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस दस दिन के अंदर गुजरात के किसान के कर्जा माफ करने वाली पॉलिसी हम प्यार कर देंगे और उसके काम शुरू कर देंगे और जो आपका पैसा है वो सरकारी हस्पताल में जाएगा आज जो आपको हस्पतालों में डॉक्टर और नर्स नहीं दिखाई देते हैं कॉंग्रेस पार्टी की सरकार में हस्पतालों में आपको डॉक्टर और नर्स दिखाई देने चुरू हो जाएंगे और आप सरदार पतेल जी का जो हिल्ट केर कार्ड मिलेगा उससे आप किसी भी सरकारी हस्पताल में चले जाना फार्मसी में चले जाना और उस कार्ड से आपको मुफ्ट में गुजराथ के हस्पतालों में दवाई मिलनी शूर हो जाएगी और जब आप अपने बच्चों को एंजिनियर डॉक्टर बनाना चाओगे दो आपको पता लगेगा कि गुजराथ के सरकारी कॉलेजिज में मुफ्ट में आपको आपके बच्चों को शिक्षा मिल रही है और बिना पैसे के आपके बच्चे एंजिनियर और डॉक्टर बन रहे हैं मोटी जी ने वाइदा किया था कि हर सार 2 क्रोड युवाओं को रोज़गा देंगी तेको पता लगाया देखिए आपने सई शब्द का प्रेवत किया पता लगाया मोती जी 24 गंटे में पूरे हिंदुस्तान में सिर्फ 450 की वहां को रोजगार देते हैं चाइना पचास हजार को 24 गंटे में रोजगार देता है नरेंद्र मोती जी कि सरकार मेकिन इंडिया के बाद, स्टार्ट अप इंडिया के बाद, सिद डाउन इंडिया के बाद, कनेक्ट इंडिया के बाद सिर्फ 450 युवाओं को रोजगार देता है हमारी सरकार आएगी अगर बेरोजगार युगा है तो उसको हम चार हजार रुपए बेरोजगारी बता रहिए और हमारी पूरी कोशिश होगी कि आपको यहां रोजगार मिले और यहां इंडस्री लगनी शुरू हो मोधी जी अपने भाषणों में बरश्करचार के आप बात नहीं करते हैं इसका कारण है आपको उनोंने लाइन में लगाया बैंक के सामने खड़ा किया मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ जब आप लाइन में खड़े थे आपने सूट बूट वालों को लाइन में खड़े हुए देखा हिंदुस्तान के सब चोड अपने काले धन को नरेंद्र मोदी जी की मदद से सफेद में बदल रहे थे आज सुबह चाहे की दुकान में मेरी बात हुई दुकान का मालिक मुझे कहता है किरावल जी अगर पहले सो रुपय बनते थे तो आज पचास रुपय गबबर सिंग खा गया आदी आज आमधनी हमारी गाइब हो गई तुपान आया आंदी आई नोटबंदी की आंदी गबबर सिंग टैक्स की आंदी मगर एक चमक्ती हुई कमपनी उस कमपनी पे ना नोटबंदी का असर लगा ना गबबर सिंग टैक्स का वो कमपनी पचास हजार रुपय को तीन महीने में असी करोर रुपय में बगल सकती है जैशा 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 जाड़ा खा गया इतना भूका है कि पचास हजार रुपय को असी करोर में बगल गया शाइन शाइशा जो गुजराथ के रिमोट कंट्रोल को चलाता है त्यूनिंग करता है रुपानी जी नाचते है रेडियो को ऐसे गुमाता है जो वो चाहता है रुपानी जी करते है अब देखिए हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री भी इस व्यक्ति से डरते है आपके सामने शाइन शाह का पुत्र पचास हजार रुपे को असी करोड में बनलता है और देश का चौकिदार अपनी आपको ऐसे बंड करता है भाईयो और बैनो पहले नरेंद्र मौदी जी कहते थे ना खाऊंगा अब उनके आपके सामने शाहिन शाह, अमित शाह जी के पुत्र ने पचास हजार रुपे को असी करोड में बनला मौदी जी ने आख बंड कर ली पहले कहते थे ना काऊंगा ना खाने दूँगा क्याते हैं ना बोलूंगा ना बोलने दूँगा ना देखूंगा ना देखने दूँगा दुख्री तरह यहां से लोग सेना में जाते हैं, एर फोर्स में जाते हैं, आर्मी में जाते हैं आप हिंदुस्तान की रक्षा करते हो, कुर्बानी देते हो, हिंदुस्तान की एर फोर्स ने 136 हवाई ज्राज करीजे, कॉंट्रैक्ट 136 हवाई ज्राज राफाईल हवाई ज्राज के लेए था HL कंपनी को दिया, HL कंपनी ने 70 साल हिंदुस्तान की सरकार के लिए हवाई जात बना है, एर फोर्स के लिए हवाई जात बना है नरेंद्र मोदी जी फ्रांस जाते हैं, उसी समय उनके एक उद्योट पती मित्र भी फ्रांस में होते हैं हाँ नाम आप जानते हो, पूरा गुजराच जानता है, नाम जानता है, नाम बोलने की जरुर्वत भी नहीं है उस व्यक्ती पे 45,000 कुलोर रुपए का करजा है, उस व्यक्ती ने अपनी पूरी जिंदगी हवाई जाहज नहीं बना है मगर पैरिस में नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान एरोनाटिकल लिमिटेट से कॉंट्रेक छीना, एर फोर्स से कॉंट्रेक छीना, और अपने उद्योग पती मित्र को दिया एक हवाई जाहज ने बनाया इसमें, पैंतालिस हजार क्रोर रुपे का करजा है, नेशनल सेक्यूरिटी का मामला है हमने प्रधान मंत्री जी से तीन सवाल पूछे, प्रधान मंत्री जी एक बात बताईए, एर फोर्स का हवाई जाहाज है, आपने जो नेवा कॉंट्रेक इस उद्योग पती को दिया, इसमें हवाई जाहाज का दाम बड़ा या भटा, दूसरा सवाल, नरेंद्र मोडी जी, आपने इस उद्योग पती को कॉंट्रेक दिया, इस पे 45,000 प्रोड रुपै का करजा है, और इसने कभी हवाई जाहाज नहीं बनाया, आपने हिंदुस्तान एरो टॉर्टिकल लिमिटेट से कॉंट्रेक छीना, उस 70 साल से हवाई जाहाज बना रहे हैं, ये आपने क्यों कि और तीसरा सवाल, जब भी एरफोर्ज के लिए, आर्मी के लिए, नेवी पेल के लिए कुछ खरीदा जाता है, तो कैबिनेट कमेटी और सिक्योरिटी से इजाज़त लेनी पड़ती है, नरेंद्र मोदी जी, फ्रांस में निन्ने लेने से पहले, आपने कैबिनेट कमेटी सिक्योरिटी से इजाज़त ली, हाँ या ना, सीधा देश को पता दीजे, इन सवालों के जवाब नरेंद्र मोदी जी नहीं देते हैं, बाईस साल में जो यहां हुआ, उसका जवाब नरेंद्र मोदी जी नहीं देते हैं, भाविश्य के बारे में नरेंद्र मोदी जी आप से नहीं कहते हैं शिक्षा के बारे में नहीं बोलते हैं स्वास के बारे में नहीं बोलते हैं गपड़ सिंग टैक्स के बारे में नहीं बोलते हैं नुवंबर में पार्लमंट चालू होती है इस बार नरेंदर मोदी जी ने पार्लमंट को भी बंद कर दिया पार्लमंट गुज सच्चाई से नरेंद्रमोदी जी को डर लग रहा है। और आज अपने भाषन में नरेंद्रमोदी जी सिर्फ नरेंद्रमोदी जी कि बात कर जा है। उनके पास सब कुछ है। teh cripp दुनिया कैसी को आपको बिटाू और इस बात आपको आप बहुत अच्छी तरह समझोगे, दुनिया कैसी चलती है, उनके पास सब कुछ है, प्रदान मंत्री पर, पैसा, आई बी, पुलिस, आर्मी, यूपी की सरकार, महराष्ट्रा की सरकार, शक्तिजगर, राजिस्तान, मध्य प्रदेश, सब की सरकार, अरुनाचल की प्रदेश, अरुनाचल प्रदेश की सरकार, सब कुछ, हमारे पास कुछ नहीं, सिरुफ गुजरात की सच्चाई, और हमें और कुछ चाहिए भी नहीं, क्योंकि सच्चाई के बल पर, कॉंग्रेस पार्टी यहाँ पे जीतने जा रही है, मोदी जी, कुछी दिन बचे है, गुजरात में कॉम्रेस साथी की सरकार आ रही है, और यह जो सरकार आएगी, मोदी जी, सुन लीजिए, अच्छी तरह सुन लीजिए, यह जो सरकार आएगी, यह पांच, दस, उद्योग पतियों की सरकार नहीं होगी, यह गुजरात की जनता की, गुजरात की किसान की, गुजरात की आदि राशी की, गुजरात की मज़ूर की, गुजरात की आशा, रांगनवारी पहनों की, गुजरात के हर समाज की सरकार होगी, आप सब्यारा आए इससMAN प्यार से आपने मेरी बैच सुनें पिछले तीन महीने आपने मुझे सिरफ प्यार ही प्यार दिया है और मैं आपसे कहना चाहता हूँ जिंदगी भर मैं ये नहीं भोलने वाला हूँ चाहे मैं कहीं भी हूँ किसी भी स्रादेश में हूँ किसी भी गाउ में हूँ अगर गुजराथ की जन्ता मुझसे कुछ भी जाती है आपको सिरफ बुलाना है ओरडर देना है मैं यहाथिर हो जाओ आपने मेरा आपने मेरा दिल जीत लिया है और एक बार मेरा दिल कोई जीत लेता है तो जिन्दगी भर मैं उसका हूजाता हूँ जहो गांद नाल में शिंदग के में अपरा साथ ने से वे जहिदत ते कि पुवार आपने आपर विदिकर्स के कि अपने जान की बाजी लगा कर चो खड़े है उनका सबसे पहले में आपार यहां के होड़ों के फिर्कियों में तर्फित दमान वहीं आपारे हो इस जमीन के मालिश मानिया स्री चैल पर पंडिया जी यहां के अमारे कार्यकर अमीन बेद्रिय जी दिलोडा तालू का कॉंग्रेस समीधी मेजरत तालू का कॉंग्रेस समीधी बुली स्टाथ और हमारे खासम खास ऐसे मीडिया के मिश्टों जिनकों यहां के फोरी परेशा नहीं जरू हुई लेकिन आप यहां पे बजारें आपने इस सबा को सबर बनाया आप सब कामिल तए दिल से आवार मानता हूँ नहीं सुआई महिला कॉंग्रेस सेवादल यूज कॉंग्रेस और खास करके हमारे अजीद सिंग भाड़ना जिनोंने तीन दीन तक अपना राद दीन एक करकर यह सबा सबर बनाने में हमें मदद की है ऐसे अजीद